पांच ऐसी ट्रांजिशंस जो दिखने में बेसिक हैं बट वो हर एक म्यूजिक वीडियो में काम में ली जा सकती है। इन पांच ट्रांजिशंस को मैं मोस्टली अपने वीडियोस में यूज में लेता हूँ और उनके बारे में ही इनको आप किस तरीके से काम में ले सकते हो वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली और सबसे बेसिक सी जो ट्रांजिशन है वो है addictive dissolve. Addictive dissolve almost हर स्मूथ म्यूजिक वीडियो में काम में ली जाती है, चाहे वो रोमांटिक हो, चाहे वो बॉलीवुड स्टाइल हो, चाहे सैड हो। कई बार डांस नंबर्स में भी हम काम में लेते हैं, जैसे कि राजस्थानी गानों में हमने काम में लिया है। अब एडिक्टिव डिसॉल्व को आप काम में ले सकते हो कैसे कैसे। पहला तो एडिक्टिव डिसॉल्व बेसिकली एक डिसॉल्व होता है एक फ्रेम से दूसरे फ्रेम के अंदर, बट साथ में ये थोड़ा सा ब्राइटनेस भी इंक्रीज करता है, थोड़ा ग्लो डालता है आपकी इमेज के अंदर। तो ये साथ में डिसॉल्व और साथ में ग्लो एक साथ चीजें होती हैं, तो इसको आप काम में ले सकते हो। इस इफेक्ट की अगर मैं खूबसूरती की बात करूँ तो वो है इसके अंदर बहुत सारे प्रीसेट्स। बेसिकली ये सिर्फ यही ट्रांजिशन नहीं है, अगर आपने पूरी वीडियो में ऐसे ट्रांजिशन लगा दी और आपको बाद में इच्छा हो रही है कि मैं यार मैं चाहता हूं कि एडिक्टिव डिसॉल्व ना होकर दूसरी कोई ट्रांजिशन हो, तो आप इसको यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। आप इसको बांड और कर सकते हो, ब्लर डिसॉल्व कर सकते हो, बॉक्स कर सकते हो, क्रॉस डिसॉल्व कर सकते हो, क्रॉस आइरिस कर सकते हो, डायमंड आइरिस, जैसी भी आपको इफेक्ट चाहिए आप उसको यहाँ से चेंज भी कर सकते हो। आप इसको काम में लेना चाहो तो यहाँ से इसको इफेक्ट्स में वीडियो ट्रांजिशन से यहाँ से ड्रैग कर सकते हो, इसकी ड्यूरेशन आप इंक्रीज या डिक्रीज भी कर सकते हो। उसके बाद में अगर मैं दूसरे ट्रांजिशन की बात करूं तो वो है पुश। इसके बारे में मैंने अपने कुछ वीडियोस में पहले ही बताया है, मैं इसको बहुत यूज में लेता हूं। अब इसके दो यूज मैं आपको बताता हूं। पहला तो अगर आपको जैसे इस बैकग्राउंड को रिमूव करके कोई टेक्स्ट डालना है तो उस बैकग्राउंड को रिमूव होने का और टेक्स्ट का दोनों का आप पुश बना सकते हो। साथ में जैसे आजकल एक ट्रेंडिंग चल रहा है रील्स के अंदर, तो मैं हूं मुझे नीचे करके और बैकग्राउंड में मोशन बैकग्राउंड डाल दिया जाता है और उसके ऊपर टेक्स्ट लगाई जाती है। वो जो नीचे जाने का है उसको आप की फ्रेम के थ्रू भी कर सकते हो, बट अगर आप टाइम बचाना चाहते हो की फ्रेम के थ्रू ना करके वन क्लिक में करना चाहते हो तो पुश के थ्रू आप कर सकते हो। बाकी इस पर डिटेल वीडियो मैंने पहले बना दिया है, वहां जाके इसके सारे यूज केसेस देख लेना। अब बात करता हूं तीसरी ट्रांजिशन की जो है स्मूथ कट। आपने बहुत सारे ऐसे वीडियोस देखे होंगे जिनमें एक ऑब्जेक्ट से दूसरा ऑब्जेक्ट चेंज हो जाता है और ये काफी स्मूथ और काफी फ्यूचरिस्टिक टाइप का फील देता है। आप इस तरीके से भी काम में ले सकते हो। आप एक ट्राइपॉड पे फुटेज रखो और आप अपने ऑब्जेक्ट्स को चेंज करते रहो। जैसे आप स्मूथ ट्रांजिशन लगाते हो वो एक तरीके से मेल्ट होके चेंज होंगे। साथ में अगर आप चाहो, जैसे किसी वीडियो के अंदर अजीब सा कट लग रहा है, जैसे लास्ट हमने एक वीडियो किया था थारे वास्ते करके, तो उसमें मैंने लिपसिंग के बीच का छोटा सा पार्ट कट किया था दो सेकंड का, बट मैं चाहता नहीं था कि वो कैमरा जो मेरा इन आउट हुआ है, क्योंकि कैमरा हम गिम्बल से शूट करते हैं तो इन आउट या मूवमेंट होता है, वो मूवमेंट ना दिखे, इसके लिए मैंने स्मूथ कट वहां पे काम में लिया और काफी स्मूथली इस इफेक्ट के थ्रू वहां पे पता भी नहीं लगा किसी को कि यहाँ पे एक जर्क है, यहाँ पे बीच में दो सेकंड की क्लिप हमने रिमूव की हुई है। आप इस तरीके से यूट्यूब वीडियो हो गया या कुछ किसी भी चीज में आप इसको काम में लेके देख सकते हो। ट्राई करना, अगर पसंद आए या फिर अगर आपने इसको ऑलरेडी ट्राई किया हुआ है तो आपको कैसा लगा, किस तरीके से और भी इसको काम में लिया जा सकता है, कमेंट करके जरूर बताना, मेक श्योर, क्योंकि अगर कुछ नया तरीका होगा तो मैं उसको अगले वीडियो में आपके नाम के साथ में उस इफेक्ट के बारे में बात करूंगा। चौथा जो मोस्ट यूज्ड इफेक्ट है वो है डिप टू कलर डिसोल्व। आप ये एडिक्टिव डिसोल्व अगर ट्राई करते हो तो वहां पे भी आपको ऑप्शन मिलता है, आप अलग से भी अप्लाई कर सकते हो। आप इसमें अगर आप अप्लाई करते हो तो आपकी वीडियो ब्लैक होगी एंड फिर वापस से जो नेक्स्ट वाली क्लिप है वो लिफ्ट होती है। अब काफी बेसिक है, I know, but आप इसको काम में ले सकते हो। साथ में जैसे अगर आप फाइनल कट प्रो यूज में लेते हो तो वहीं पे डिप टू कलर जो डिजोल्व है वो व्हाइट होकर निकलती है। अगर आप चाहते हो कि डार्क हो के उसके बाद में वापस डार्क से ओपन हो तो वो कर सकते हो। बाकी अगर आप इसमें कलर चेंज करते हो तो वो कलर आप व्हाइट, ग्रीन या फिर जैसा भी कलर आप चाहो उस कलर के थ्रू आप उस ट्रांजिशन को कन्वर्ट कर सकते हो। आपका वीडियो होगा फिर उस कलर में जाएगा एंड then फिर वापस से लिफ्ट होगा। तो काफी अलग अलग कलर्स में काफी आपके वीडियो के मूड के अकॉर्डिंग आप इसको चेंज करके देख सकते हो और काम में भी ले सकते हो। आप यहाँ से ट्रांजिशन कर्व को चेंज करके आप इसको ease in and ease out भी कर सकते हो, कितना स्मूथ चाहिए कितना लॉन्ग चाहिए वो ड्यूरेशन भी सेट कर सकते हो। साथ में बता दो दोस्तों, अगर आपको किसी भी इफेक्ट को अगर आपको एज ए प्रीसेट सेव करना है तो उस इफेक्ट पे जाके आपको राइट क्लिक करना है एंड क्रिएट ट्रांजिशन प्रीसेट पे क्लिक करना। आप यहाँ पे अपना खुद के अकॉर्डिंगली नाम दे सकते हो। अगर मैंने यहाँ पे नाम दिया है कुछ तो आप देख सकते हो डिप टू कलर के पास में यूजर के नाम से जितने भी हमने प्रीसेट्स बनाए होंगे वो यूजर के नीचे आपको दिखाई दे जाएंगे और इस तरीके से आप इसको प्रीसेट बना के रख सकते हो ताकि आपको सेम चीज बार बार ना करनी पड़े। पांचवा इफेक्ट है जो कई बार स्लो मोशन के अंदर या फिर आजकल रील्स के अंदर भी काफी काम में लिया जाता है, वो है ग्लो। ग्लो ट्रांजिशन के अंदर क्या होता है, बेसिकली एडिटिव डिजोल्व के अंदर वीडियो डिजोल्व भी होता है और उसके अंदर ग्लो भी लगता है, बट वो ग्लो इतना हाई नहीं होता है। ग्लो के अंदर खूबसूरत बात यह है कि जो ग्लो कितना हाई होना चाहिए उसका गेन आप चेंज कर सकते हो, साथ में आप उसका ग्लो का स्केल कितना होना चाहिए वो भी चेंज कर सकते हो। जो ग्लो हो रहा है वो नॉर्मली व्हाइट ना हो तो उसके लिए आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो। आप चाहो ग्रीन, ब्लू या फिर कोई अपना कलर मिक्स करके कलर बना सकते हो और उसके थ्रू भी ग्लो इफेक्ट डाल सकते हो। वो जिस कलर आप सेलेक्ट करोगे उसी कलर का ग्लो क्रिएट होगा एंड इस तरीके से आप अपने बोरिंग से ट्रांजिशन को एक कूल वीडियो के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये थी पांच ट्रांजिशन जो मैं सबसे ज्यादा काम में लेता हूँ। मैं अपने सारे सीक्रेट्स हैं वो सारे रिवील्स कर रहा हूँ। आपसे सिर्फ इतनी उम्मीद है कि आप इस वीडियो को लाइक करके कमेंट करो, वीडियो को शेयर करो ताकि हम थोड़ा और ग्रो करें, ताकि हम बाकी जो काम है उनको थोड़ा सा ड्रॉप करके यूट्यूब पे ज्यादा वीडियो डाल सकें और आपकी ज्यादा हेल्प कर पाएं। Thank you so much video को यहाँ तक देखने के लिए। Have a nice day.